हेलो दोस्तों, स्वागत है CHAUHAN PROPERTIES के एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों दोस्तों आज मैं आपको एक बहुत ही खूबसूरत मकान दिखाऊंगा। टू साइड ओपन ये मकान रहने वाला है। पचास गज का मकान है। ये पार्किंग एरिया रहेगा। जैसे हम एंटर करते हैं आपको देखिए समरसेबल का पॉइंट नजर आ रहे हैं। चार चार फुट तक के टाइल वर्क मिल जाता है पूरी दीवारों पर। एक कमरा आगे की तरफ ये मिलने वाला है दोस्तों। ऑलरेडी सारी फिटिंग्स करा के दी जा रही हैं इसमें। ये फ्रंट में आपको डोर मिल जाएगा, एक लकड़ी का डोर मिलने वाला है, एक लोहे का जाली वाला डोर मिल जाएगा। दो डोर मिल जाते हैं। वेंटिलेशन आप देख सकते हैं, दोनों ही दीवारों पर आपको विंडो मिल जाती हैं। प्रॉपर वेंटिलेशन दिया गया है। आप चाहें तो एसी की फिटिंग भी यहाँ पर करा सकते हैं, विंडो एसी तक लगा सकते हैं आप यहाँ पर। तो काफ़ी अच्छी वेंटिलेशन दी गई है। पचास गज का टू साइड ओपन ये मकान दोस्तों रहने वाला है और एल टाइप मकान रहेगा दोस्तों। और आप देख सकते हैं पूरे मकान में आपको नीचे चार फुट की टाइल वर्क दिया गया है। ये किचन रहेगी, एल टाइप किचन रहने वाली है दोस्तों। सारी फिटिंग्स इसमें भी आपको ऑलरेडी करा के दी जा रही हैं। इसमें भी आपको टाइल वर्क देखने को मिल जाता है। स्लैब जो रहेगी ग्रेनाइट की स्लैब रहने वाली है। वॉश बेसिन आप देख सकते हैं, सिंक लगा के दी जा रही है, वॉश बेसिन लगा के दिया जा रहा है। पानी की फिटिंग्स ऑलरेडी इसमें करा के दी जा रही हैं। टाइल आप देख सकते हैं, काफ़ी खूबसूरत टाइल वर्क आपको मिलने वाला है इसके अंदर। इसके अंदर आपको दो कमरे मिल जाते हैं। ये कुछ स्पेस आपको मिल जाता है किचन के सामने। ऊपर जाल दिया गया है वेंटिलेशन के लिए, जिससे कि प्रॉपर वेंटिलेशन बना रहे मकान के अंदर। एक पीछे एक कमरा मिल जाता है, इसके अंदर भी आप देख सकते हैं विंडो दी गई है और नीचे आपको टाइल वर्क मिल जाता है। दीवारों पे चार चार फुट का टाइल वर्क मिलने वाला है। थोड़ा सा स्पेस के लिए एक अलमारी बना के दी जा रही है आपको ऊपर। और ये आपको यहाँ पे भी आप विंडो एसी लगा सकते हैं। चाहे देखिए काफ़ी कम ऐसे मकान होते हैं जिसमें आप दोनों कमरों में विंडो एसी लगा सकते हैं। यहाँ पर आप दोनों कमरों में विंडो एसी या फिर कूलर कुछ भी सेटअप करा सकते हैं। यहाँ पर आपको बाथरूम मिल जाता है। बाथरूम में ऑलरेडी सारी फिटिंग्स करा के दी जा रही हैं दोस्तों। ये देखिए सीट वीट सब कुछ लगा के आपको कंप्लीट करके दिया जा रहा है। आपको आके रहना है, शिफ्ट कर देना है। बिल्कुल रेडी टू मूव मकान दिखा रहा हूँ पचास गज के। सारी फिटिंग्स करा के दी जा रही हैं। टाइल वर्क देख सकते हैं, लगभग सात सात फुट तक के टाइल वर्क दीवारों पे आपको मिल जाता है बाथरूम में। और ये सीढ़ियाँ रहेंगी दोस्तों। सीढ़ियों पे आपको सारा मार्बल वर्क मिलेगा, एसएस की रेलिंग मिलने वाली दोस्तों। और सीढ़ियों पे भी आपको दीवारों पे टाइल वर्क मिल जाता है। ये कुछ स्पेस मिलेगा, सामने विंडो रहने वाली है जिससे कि प्रॉपर रोशनी रहे मकान के अंदर। और दोस्तों ख़ास बात क्या रहने वाली है, ज़मीन आपकी रहेगी, मकान आपका, और छत भी आपकी रहने वाली है। आप ऊपर भी बना सकते हैं इसके अंदर तीन मंजिल तक। तो ये कुछ छत रहेगी, इसमें आप देख सकते हैं सामने ही जाल दिया गया है वेंटिलेशन के लिए। टू साइड ओपन ये मकान रहेगा दोस्तों। पानी की फिटिंग्स ऑलरेडी करा के दी जा रही हैं। इसमें आप ऊपर भी तीन मंजिल तक मकान बना सकते हैं। दोनों साइड आपको एसएस की रेलिंग्स लगा के दी जा रही हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं।
तो जब आप ऊपर बनाएँगे दोस्तों तो ऊपर मकान जो आएगा और अच्छा बन के निकलने वाला है और अच्छा स्पेस आपको ऊपर मिल जाता है, क्योंकि टू साइड ओपन मकान है। और पानी की फिटिंग्स आप देख पा रहे हैं ऑलरेडी सारी फिटिंग्स करा के दी जा रही हैं दोस्तों। और आप देख सकते हैं मकान पिलर पे बना हुआ है, जैसे कि आप सरिये देख पा रहे हैं, यहाँ पर सरिये आपको नज़र आ रहे होंगे। तो पूरा मकान आपको पिलर पे मिलने वाला है। ऑलरेडी सारी फिटिंग्स करा के दी जाने वाली हैं। टू साइड ओपन मकान ये रहेगा दोस्तों। मानसरोवर पार्क लालकुआ गाजियाबाद की कॉलोनी रहेगी। और जैसे कि आप देख सकते हैं पानी की फिटिंग, बिजली की फिटिंग करा के दी जा रही है। ये जो मानसरोवर पार्क है ये दोस्तों नगर निगम के अंदर आता है, वार्ड नंबर 42 के अंदर गाज़ियाबाद में। तो नगर निगम की कॉलोनी दोस्तों ये रहने वाली है। 50 गज का टू साइड ओपन मकान मैं आपको दिखा रहा हूँ। डिमांड की बात करें तो 26 लाख की डिमांड रहेगी। और दोस्तों खास बात क्या रहेगी, 80 परसेंट का लोन आपको मिल जाएगा इसमें, तो आपको लोन की सुविधा भी यहाँ पर मिल जाती है। पार्किंग स्पेस मिल जाता है, आप टू व्हीलर ईजिली पार्क कर सकते हैं। दो कमरे मिल जाते हैं, किचन मिलने वाली है, लैट्रिन बाथरूम सारी चीज़ें आपको मिल जाती हैं। फ्रंट से एलिवेशन कुछ इस टाइप का रहेगा, पूरे में टाइल वर्क आप देख सकते हैं। बिजली की फिटिंग्स ऑलरेडी मीटर लगा के दिया जा रहा है दोस्तों। सामने की रोड 25 फुट की रहने वाली है और आसपास मकान काफ़ी अच्छे बने हुए हैं। एक बार दिखाऊं कि टू साइड ओपन ये मकान रहने वाला है। मात्र 26 लाख के अंदर दोस्तों आपको ये टू साइड ओपन मकान मिलने वाला है। 80 परसेंट का लोन भी अवेलेबल है। कॉलोनी मानसरोवर पार्क लालकुआ गाजियाबाद। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें।